सब्जेक्स्टेट पार्ट टू चेप्टर फाइव विकलन डिफरेंटेशन उदाहरन ओगंतिस तो उदाहरन ओगंतिस नी रकम आपड़े जोईए तो सुकेश देजो एक वस्तूना एक्स एकमोना उत्पदन ना खर्चनू विधै सी बराबर 5x स्क्वार प्लस 6x प्लस 2000 छे तो सी बराबर 5x नो वर्ग वत्ता 6x वत्ता 2000 छे ज्यारे उत्पदन 51 होई त्यारे सिमान खर्च शोदो तो दाखला मा पेला तो खर्चनु विधेय आपी उश्य तो लखो चुँ जवाब लगती वकते खर्चनु विधेय तो खर्चनु विधेय C बराबर 5X स्क्वार प्लस 6X प्लस 2,000 तो अब खर्चनु विधेय आपी दिदो तो आपड़े डाइरेक आज, काईके उत्पदन 50 एकम एटले X बराबर आपी दिदा आज तो डाइरेक आपड़े सिमान्त खर्चनु विधेय शोदी नाखिये तो तेथी सिमान्त खर्चनु विधेय DC by DX आपड़ा आनू विकलन करी देवानू तो आनू विकलन करवा माटे 5X स्क्वेयर शो तो बोलो 5, 2, 10, 5, 2, 10 और X बेमाथी एक जाई तो एक बात करो के ना करो कोई फरक पड़तो बात करो तो एक आवे एक ने लखो के ना लखो कोई फरक पड़तो नथी 6X नू विकलन अल्वेज 6 सज होई और 2000 नू विकलन 0 थाई जेनी साथ एक न थी तेनू मुल्य जीरो से बराबर तो चलो सिमान खरश्णू विधाई DC by DX बराबर 10X प्लस 6 आवे जेरो उत्पदन पचास एकम होई यारे उत्पदन पचास एकम होई जेरो उत्पदन एकस बराबर पचास एकम होई लखी दाऊचू एकस बराबर पचास एकम होई त्यारे तो एकस नहीं जेकिया पड़े पचास हो कौन हो त्यारे सिमान खरच लखू चू बाजू माँ dc by dx बराबर 10x प्लस 6 यारे लखी दाऊचू 10x प्लस 6 तो दस एवा ने एवा वह एकस नी किम्मत मुगी दाऊचू तो एकस नी किम्मत कितली जें आपड़े पचास एक अगर पचास लखी दाऊचू प्लस 6 पचास गुणिया दस करीश तो पान्सो प्लस 6 तो पान्सो ने 6 आऊशे तो यह अगर वाक्य लखी दिवानू आपड़े अर्थकटन मा के एकावान मों एकम उत्पदन करवानों खर्च आसरे रुप्या पान्सो छो छे बस हाटलोज अंदर दाखलो छे वकई छे जने एकदम नानकड़ो दाखलो छे तो जो असी आपेला छे तेयनू विकलन कर द अन्सर आवी गियो तो दाखलों यह पूरो थाई गवश्य तो दरेख स्टूड़े ने समझ पड़ी गे हसे हुँ समझूशू तो आज स्टूड़े ने थैंक यू बेरी मच्च